हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने channel learn Italian in Hindi पे। तो दोस्तों, आज का जो डे 16 है, जो learn Italian in 30 days हमने कोर्स स्टार्ट किया है, उसका सोलहवां दिन है आज। और आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं कन्वर्सेशन के बारे में कि कैसे अगर किसी को बोलना है कि वह बुरा है या वह गुस्सा कर रहा है, मुझ पे हमेशा गुस्सा करता है, या परेशान मत हो, मुझे डिस्टर्ब मत करो, तो इन सब लाइनों को Italian language में कैसे बोलते हैं ये हम आज की वीडियो में सीखने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि आपको सबसे पहले स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है कि वह हमेशा गाली देता है, तो इसको हम बोलेंगे अबूजा सेम्प्रे। अबूजा सेम्प्रे मतलब वह हमेशा गाली देता है। अबूजारे वर्ब है गाली देने की, टू अब्यूज़, गाली देने के लिए अबूजारे वर्ब का यूज़ लिया जाता है। और वह बुरा है, किसी को बोलना है कि वह बैड है, बुरा है, तो एकत्तीवो, एकत्तीवो मतलब कि वह बुरा है। लुई लई ए, वह बुरा है। अगर फीमेल है तो एकत्तीवा, एकत्तीवा वह बुरी है। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। इसके बाद में मुझे गाली मत दो, किसी को बोलना है कि मुझे गाली मत दो, तो हम बोल सकते हैं नॉन अबुजारे दी में, नॉन अबुजारे दी में मतलब मुझे गाली मत दो, या नॉन अबुजार में, ये भी आप बोल सकते हो कि मुझे गाली मत दो, नॉन अबुजार में मुझे गाली मत दो। इसके बाद में वह मुझसे नाराज़ है या वह मुझ पर गुस्सा करता है, तो ए अरबियातो कौन में, ए अरबियातो कौन में, वह मुझसे नाराज़ है या वह मुझ पर गुस्सा करता है। फीमेल है तो ए अरबियाता, ए अरबियाता कौन में, वह मुझ पर गुस्सा करती है या वह मुझसे नाराज़ है। फीमेल है तो ए अरबियाता कौन में मतलब वह मुझसे नाराज़ है। तो नाराज़ होने में, गुस्सा करने में, दोनों में अरबियारे वर्ब का यूज़ लिया जाता है। आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है अरबियारे वर्ब है, वो गुस्सा करना या नाराज़ होना दोनों में काम ली जा सकती है। इसके बाद में मुझे गुस्सा मत दिलाओ, तो नॉन फार्मी अरबियातो, नॉन फार्मी फारे वर्ब है करने की, टू डू, और मैं मतलब मुझे गुस्सा मत दिलाओ, तो इसमें हम फारे वर्ब का यूज़ ले सकते हैं कि तुम गुस्सा मत दिलाओ, तो नॉन फार्मी अरबियातो मतलब तुम मुझे गुस्सा मत दिलाओ। तो मेन जो Italian language सीखने में जो मेन चीज़ है वो है वर्ब्स। जो रेगुलर वर्ब्स है, इरेगुलर वर्ब्स है, उनको जितनी ज़्यादा हो उन पे स्टडी करें, उनको याद करें, उनको प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर में कैसे प्रोनाउंस करते हैं, बोलते हैं। जो वर्ब्स है इन पे भी मैंने ऑलरेडी वीडियोस बना रखे हैं, वो आपको चैनल पर मिल जाएंगे। तो जो वर्ब्स है उन पे स्टडी करें, जितनी जल्दी वर्ब्स आपको पता होगी आप लैंग्वेज आसानी से बोल पाएंगे। तो मुझे गुस्सा मत दिलाओ, तो इसमें फारे वर्ब और अरबियारे वर्ब दोनों यूज ली जा रही है। नॉन फार्मी अरबिया तो मतलब मुझे गुस्सा मत दिलाओ, किसी को भी बोलना है तो हम इस तरीके से बोल सकते हैं। या आप गुस्से में क्यों हैं या तुम गुस्सा क्यों कर रहे हो, तो दोनों में हम पेरके ती अरब्बी, पेरके ती अरब्बी, तुम गुस्सा क्यों कर रहे हो या गुस्से में क्यों हो, दोनों में हम इस तरीके से बोल सकते हैं।
इसके बाद में नाराज़ मत हो, गुस्सा मत हो तो non essere arrabbiato, non essere arrabbiato। Essere verb है टू बी और नॉन एस्सेरे arrabbiato मतलब नाराज़ मत हो या गुस्सा मत करो, दोनों में हम इस तरीके से बोल सकते हैं। इसके बाद में है वह हमेशा गुस्सा करती है, फीमेल है तो arrabbiata और मेल है तो arrabbiato। È sempre arrabbiato, वह हमेशा गुस्सा करता है। फीमेल है तो हम ए लगा सकते हैं पीछे arrabbiata, और अगर arrabbiato भी बोलते हो तो सामने वाला पर्सन समझ जाता है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, लेकिन एक बोलने का तरीका होता है। तो è sempre arrabbiato मतलब वह हमेशा गुस्सा करता है, और फीमेल है तो è sempre arrabbiata, वह हमेशा गुस्सा करती है। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। इसके बाद में है è geloso di me, वह मुझसे ईर्ष्या करता है, जेलस रहता है। È geloso di me मतलब वह हमेशा, वह मुझसे ईर्ष्या करता है, इस तरीके से हम बोल सकते हैं। या किसी को पूछना है कि तुम जेलस क्यों हो, ईर्ष्या क्यों कर रहे हो, तो perché sei geloso, perché sei geloso, why are you jealous, तुम गुस्सा, तुम जेलस क्यों हो रहे हो, ईर्ष्या क्यों कर रहे हो, किसी को पूछना है तो इस तरीके से हम पूछ सकते हैं। इसके बाद में मुझे परेशान मत करो, डिस्टर्ब मत करो, तो non disturbarmi, non disturbarmi मतलब मुझे डिस्टर्ब मत करो, मुझे परेशान मत करो। disturbare verb है डिस्टर्ब करने की, जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, disturbare verb होगी टू डिस्टर्ब, परेशान करने की। एक क्रोधित करने की भी वर्ब है infastidire, infastidire या arrabbiare, दोनों वर्ब आप दोनों में कोई भी यूज़ ले सकते हो। ज़्यादा arrabbiare verb का यूज़ लिया जाता है और infastidire verb है ये भी क्रोधित करने में काम ली जाती है। इसके बाद में है डोंट, डोंट इंटरफेयर, हस्तक्षेप मत करो, तो इसके लिए इंटरफेरीरे वर्ब का यूज़ लिया जाता है। जैसे कि नॉन इंटरफेरीरे मतलब इंटरफेयर मत करो, नॉन इंटरफेरीरे, तो इंटरफेरीरे वर्ब होगी इंटरफेयर करने की, हस्तक्षेप करने की, और आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है इंटरफेरीरे वर्ब। इसके बाद में अगर किसी को बोलना है कि मेरे काम में हस्तक्षेप मत करो, मेरे काम के बीच में इंटरफेयर मत करो, तो non interferire con il mio lavoro, non interferire con il mio lavoro मतलब मेरे काम में इंटरफेयर मत करो। सेकंड वर्जन को हमें बोलना है तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। इसके बाद में एक दूसरी वर्ब है इंटररोम्पेरे, यह है इंटरप्ट करने की, बीच में पढ़ने की, बीच में घुसने की, बाधित करने की, तो उसके लिए इंटररोम्पेरे वर्ब का यूज़ लिया जाता है इंटरप्ट करने के लिए। जैसे किसी सेकंड पर्सन को बोलना है कि तुम बीच में क्यों पढ़ रहे हो, बाधा क्यों डाल रहे हो, इंटरप्ट क्यों कर रहे हो, तो perché interrompi, perché interrompi, तुम बीच में क्यों पढ़ रहे हो। आप आपस में बात कर रहे हो, किसी थर्ड पर्सन को बोलना है कि तुम बीच में क्यों पढ़ रहे हो, तो perché interrompi मतलब तुम बीच में क्यों पढ़ रहे हो, इस तरीके से हम बोल सकते हैं। इसके बाद में है इंटरप्ट मत करो हमारे बीच में, तो non interrompi tra di noi, don't interrupt between us मतलब हमारे बीच में मत पड़ो। Non interrompi tra di noi, tra di noi मतलब हमारे बीच में। और सेकंड पर्सन को बोलना है कि तुम बीच में मत पड़ो, तो इंटररोम्पेरे वर्ब है लेकिन इंटररोम्पी सेकंड पर्सन है इसलिए इंटररोम्पी मतलब तुम बीच में मत पड़ो, tra di noi मतलब हमारे। तो इसका दूसरा तरीका भी बोलने का, नॉन इंटररोम्पी मेज़ो आ नोई मतलब हमारे बीच में मत पड़ो। नॉन इंटररोम्पी मेज़ो आ नोई मतलब हमारे बीच में मत पड़ो। या तीसरा तरीका भी बोलने का, ऐसे भी बोल सकते हो आप, नॉन मेत्तेरती इन मेज़ो आ नोई हमारे बीच में मत आओ। नॉन मेत्तेरती, मेत्तेरे वर्ब का भी यूज़ ले सकते हो आप, मेत्तेरती इन मेज़ो आ नोई मतलब हमारे बीच में मत आओ, डोंट कम बिटवीन अस, तो ये भी आप यूज़ ले सकते हो। इसके बाद में डोंट इंटरप्ट अस, इसको भी आपको बोलना है तो नॉन इंटररोम्पेरची, नॉन इंटररोम्पेरची मतलब हमारे बीच में मत पड़ो। तो कई तरीके हैं बोलने के, कोई सा भी आप यूज़ ले सकते हो कि बीच में इंटरप्ट मत करो, हमारे बीच में मत पड़ो, तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। तो दोस्तों ये है आज का अपना वीडियो कन्वर्सेशन के बारे में कि कैसे इटालियन लैंग्वेज में बातचीत करते हैं, किसी को कुछ बताना होता है तो किस तरीके से उनको समझाए। उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आए। जो भी आज आपने वीडियो में सीखा है उसको नोट करें डायरी में, नोटबुक में, और उस पर स्टडी करें। जितनी ज़्यादा आप स्टडी करेंगे उतनी जल्दी लैंग्वेज सीख पाएंगे। और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और मिलते हैं कल नए पार्ट में नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।